एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लेटेस्ट नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को भी प्रेस करिए।
नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। नव वर्ष का प्रारंभ होने जा रहा है। यह नया वर्ष आप लोगों के लिए बहुत ही मंगलकारी हो। समस्त परिवार के सुखमय जीवन के लिए हार्दिक शुभकामनाएं मेरी तरफ से आप सभी को। नव वर्ष के आगमन होने पर सभी के मन में यही प्रश्न उठता है कि क्या यह नया वर्ष मेरे जीवन के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा या बुरा रहेगा, मेरी सभी इच्छाएं पूरी होगी कि नहीं होगी, मेरी नौकरी लगेगी या नहीं, पदोन्नति होगी या ट्रांसफ़र होगा कि नहीं होगा, विदेश यात्रा होगी कि नहीं होगी, धन लाभ होगा कि नहीं होगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, करियर की दृष्टि से यह साल कैसा रहेगा। इन सभी प्रश्नों के आंसर आज आपको इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त होंगे। दोस्तों, ईश्वर से मैं ऐसी कामना करती हूँ कि आने वाला वर्ष आप लोगों के लिए बहुत ही शुभ हो, मनोवांछित फल प्रदान करने वाला हो और आपके जीवन की सभी इच्छाएं पूरी हो इस वर्ष। और आपको राशिफल के माध्यम से भी मैं बताने का प्रयास करूंगी दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों।
कन्या राशि फल जानने से पहले गोचर के बारे में मैं आपको जानकारी दे देती हूँ। आपके शनि देव फिफ्थ हाउस में विराजमान रहेंगे पूरे साल भर और देवगुरु बृहस्पति भी 6 अप्रैल तक आपके फिफ्थ हाउस में विराजमान रहेंगे। शनि से युति बनाकर नीच भंग राजयोग आपके फिफ्थ हाउस में बन रहा है इस साल। 6 अप्रैल के बाद देवगुरु बृहस्पति अपना राशि परिवर्तन करेंगे और वह कुंभ राशि में चले जाएंगे, अर्थात आपके सिक्स्थ हाउस में वह चले जाएंगे। 14 सितंबर तक वह वहीं पर रहेंगे और वापस से वक्री होकर मकर राशि में आएंगे 14 सितंबर के बाद, अर्थात फिफ्थ हाउस में पुनः आपके नीच भंग राजयोग बनेगा 14 सितंबर तक। 21 नवंबर तक देवगुरु बृहस्पति यहीं पर रहेंगे और उसके बाद वह पुनः अपना राशि परिवर्तन करके पुनः आपके सिक्स्थ हाउस में चले जाएंगे, अर्थात कुंभ राशि में। राहु देव आपके नवम भाव में रहेंगे उच्च के होके, जिससे भाग्य का साथ आपको इस वर्ष अधिक प्राप्त होगा। और केतु देव भी आपके थर्ड हाउस में रहेंगे इस बार उच्च के होके, जिससे राहु और केतु से दोनों से ही आपको अच्छा लाभ इस वर्ष पूरे साल भर मिलेगा दोस्तों। सबसे पहले हम करियर के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। व्यापारी वर्ग के लिए यह साल कैसा रहेगा और नौकरी पेशा वाले जातकों के लिए यह वर्ष क्या परिणाम लेकर आ रहा है। दोस्तों, आपके फिफ्थ हाउस में शनिदेव स्थित होने के कारण कार्य क्षेत्र में आपका इस वर्ष मन नहीं लगेगा, लेकिन बार-बार आप अपने कार्य में परिवर्तन करने की भी सोचेंगे और यह परिवर्तन यदि आप 6 अप्रैल से पहले करेंगे तो वह आपके करियर की दृष्टि से अच्छा रहेगा। यदि आप नौकरी जातक हैं, नौकरी पेशा है, अपनी नौकरी चेंज भी करना चाहते हैं तो 6 अप्रैल से पहले पहले यदि करेंगे तो वह आपके फ्यूचर के लिए अच्छा रहेगा। जो भी आपको जॉब ऑफर्स अच्छी प्राप्त होती है उसे यदि आप एक्सेप्ट करेंगे तो फ्यूचर में अच्छी पदोन्नति के योग आपके जीवन में बनेंगे। 6 अप्रैल से आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है करियर की दृष्टि से और 14 सितंबर तक यही स्थिति बनी रहेगी। दोस्तों, आप कोई भी बड़ा डिसीजन यदि लेते हैं तो बहुत ही सूझबूझ कर ले हैं इस समय, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स्थ हाउस में स्थित होंगे, जिससे आपको हानि का सामना करना पड़ सकता है अपने करियर में, चाहे आप जॉब वाले जातक हो या फिर आप व्यापार भी वर्ग हो। इस वर्ष आपके जनवरी, फरवरी और मार्च का महीना और अप्रैल का महीना करियर के लिए बहुत ही अधिक उत्तम रहेगा। ग्रहों की चाल के अनुकूल आपके इस दौरान मनचाहा ट्रांसफर मिलने के योग भी आपके बनेंगे। आपको धन लाभ की प्राप्ति भी होगी। अप्रैल में आपको विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता है। 6 अप्रैल के बाद आपका किसी के साथ विवाद भी उत्पन्न हो सकता है, जो कि आपके जीवन के लिए और आपके करियर की दृष्टि से देखा जाए तो आपको नुकसान पहुंचा सकता है यह विवाद। इसलिए किसी के वाद विवाद में बिल्कुल भी नहीं पड़े दोस्तों। और यदि आप कोई पार्टनरशिप में व्यवसाय करते हैं तो 6 अप्रैल से 14 सितंबर के मध्य कोई भी बड़ा डिसीजन बिल्कुल भी नहीं ले। पार्टनर पर बिल्कुल भी आंख मूंद कर विश्वास नहीं करें, अन्यथा आपको हानि का सामना इस समय करना पड़ सकता है। दोस्तों, 21 नवंबर के बाद भी आपको सतर्क रहने की आवश्यकता है। 14 सितंबर के बाद पुनः आपकी स्थिति अच्छी सामान्य होगी। करियर की दृष्टि से 21 नवंबर तक यह स्थिति बनी रहेगी। अच्छे आपको स्रोत प्राप्त होंगे अपने व्यापार में, जिससे धन आगमन की स्थिति भी बेहतर होगी आपके जीवन में। जो समय मैंने बताया है आपको, उसमें यदि आप सतर्कता बरतेंगे तो आपको जीवन में कभी भी हानि नहीं होगी। दोस्तों, अब हम आर्थिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। आर्थिक स्थिति से देखा जाए तो आपके 6 अप्रैल से पहले पहले आपकी आर्थिक स्थिति बहुत अधिक मजबूत रहेगी। व्यापार से भी आपको अच्छा धन अर्जित करने के मौके प्राप्त होंगे और नौकरी पेशा वाले जातकों के लिए भी समय अच्छा रहेगा। लेकिन 6 अप्रैल के बाद आप आर्थिक तंगी के शिकार हो सकते हैं। आपके जीवन में खर्चे इस समय अधिक बढ़ सकते हैं। यदि आप उन खर्चों पर लगाम नहीं लगाएंगे तो फ्यूचर में आपको कोई परेशानी का सामना भी करना पड़ सकता है। 6 अप्रैल के बाद आप बहुत बड़ा इन्वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करें, ना किसी को पैसा उधार दें, ना किसी से पैसा उधार ले, अन्यथा आप फिर ऋण के शिकार भी हो सकते हैं। दोस्तों, 14 सितंबर के बाद वापस से आपको आर्थिक जीवन में अच्छा लाभ प्राप्त होगा। आपके आवागमन की स्थिति धन की अच्छी बनेगी इस समय। 21 नवंबर के बाद पुनः आपको सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। राहु देव आपके नवम भाव में स्थित है, जिससे आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। आर्थिक स्थिति से देखा जाए तो यह साल आपके लिए मिला जुला परिणाम लेकर आ रहा है दोस्तों। कभी-कभी तो आपको बहुत अधिक अच्छा लाभ होगा, लेकिन कभी-कभी ऐसा नुकसान भी आपको उठाना पड़ सकता है जिससे आपको फ्यूचर में अधिक परेशानी साबित सिद्ध हो। अब हम शिक्षा के क्षेत्र से यह वर्ष आपके लिए कैसा रहेगा, जो जातक पढ़ाई कर रहे हैं और जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये साल क्या लेकर आ रहा है। फिफ्थ हाउस में आपके शनिदेव स्थित होने के कारण मन आपका पढ़ाई में थोड़ा सा कम लगेगा, लेकिन आपको पढ़ाई में मन अवश्य लगाना है दोस्तों। 6 अप्रैल के बाद आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सक्सेस के पूरे योग बनेंगे, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स्थ हाउस में स्थित हो जाएंगे, जो कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सक्सेस के पूरे पूरे योग बनाते हैं दोस्तों। राहु देव भी आपके नाइन्थ हाउस में स्थित होकर भाग्य का पूरा साथ आपको प्राप्त होगा। यदि आप मेहनत करते हैं तो 6 अप्रैल से 14 सितंबर के मध्य आपको कोई ऐसी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है जिसका सपना आपने बरसों से संजोया हो दोस्तों। अर्थात आप कोई गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो यह समय आपके सक्सेस के पूरे योग बन रहे हैं। इस समय को आपको बिल्कुल भी नहीं गंवाना चाहिए। पूरी मेहनत यदि आप करते हैं तो अच्छे योग आपके जीवन में बनेंगे दोस्तों। 14 सितंबर से 21 नवंबर के मध्य आपको पुनः निराशाओं का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन 21 नवंबर के बाद फिर से आपको अच्छे योग इस समय बनेंगे। जो जातक पढ़ाई कर रहे हैं और विदेश जाने का सपना देख रहे हैं तो उनका सपना भी 6 अप्रैल के बाद अवश्य पूरा होगा दोस्तों। राहु के कारण उनकी बड़ी यात्राओं के योग भी इस समय बनेंगे। विदेश जाकर पढ़ाई करने वाले जातकों के लिए अगस्त का महीना और मई का महीना सबसे अच्छा रहने वाला है। इस समय उनको शिक्षा में अच्छी सफलता के कई अवसर प्राप्त होंगे दोस्तों। अब हम पारिवारिक जीवन के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं कि यह वर्ष आप लोगों के लिए कैसा रहने वाला है। यह वर्ष शुरुआत में तो आपको अच्छे परिणाम देकर जाएगा। 6 अप्रैल से पहले पहले आपके परिवार से स्थिति अच्छी बनेगी, लेकिन 6 अप्रैल के बाद जब देवगुरु बृहस्पति छठे हाउस में आ जाएंगे तो परिवार से आपका कोई विवाद उत्पन्न हो सकता है। इस समय 14 सितंबर तक ऐसी ही स्थिति आपके जीवन में बनी रहेगी। परिवारजनों से आपके अनबन इस समय बनेगी। पारिवारिक विवाद भी उत्पन्न हो सकता है, जिससे आपको मानसिक परेशानी का सामना भी उठाना पड़ सकता है। लेकिन यह समय यदि आप अपनी सूझबूझ से काटेंगे तो वह आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। इस समय ऐसा है कि आप किसी के विवाद में बिल्कुल भी नहीं पड़े, अन्यथा कोर्ट कचहरी के चक्कर भी आपके इस समय लग सकते हैं, क्योंकि सिक्स्थ हाउस हमारा अच्छा भाव नहीं माना जाता है। यह रोग, ऋण, शत्रुओं का घर भी माना जाता है। शत्रु पक्ष आपके ऊपर हावी हो सकता है इस समय, जिससे आपको जीवन में परेशानी उत्पन्न हो सकती है। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है। 14 सितंबर के बाद जब देवगुरु बृहस्पति आपके फिफ्थ हाउस में आएंगे तो आपके परिवारजनों से आपका अच्छा मेल मिलाप रहेगा, आपको अच्छे लाभ प्राप्त होंगे परिवारजनों से, आपका पूर्ण सहयोग आपको जीवन में प्राप्त होगा परिवार से। जैसे जैसे ग्रह हमारे मूव करते हैं वैसे वैसे ही हमारे जीवन में शुभ और अशुभ परिणाम प्राप्त होता है। यदि हम rashifal का सहारा लेते हैं तो जो समय हमें बताया जाता है कि सतर्कता से गुजारने की आवश्यकता है, यदि उस समय को हम अच्छे से गुजारें, अपनी सूझबूझ से यदि हम कार्य करें तो वह नेगेटिव समय भी हमारे जीवन में अच्छे से गुजर जाता है, हमारे जीवन में कोई परेशानी नहीं आती है। दोस्तों, 21 नवंबर के बाद पुनः आपको सतर्कता बरतने की आवश्यकता है, किसी के विवाद में बिल्कुल भी नहीं पड़े। दोस्तों, अब हम वैवाहिक जीवन और संतान के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। वैवाहिक जीवन के बारे में बात करें तो 6 अप्रैल से पहले आपको अच्छे लाभ आपके जीवन में प्राप्त होंगे। आप अपने जीवन साथी के साथ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकते हैं इस समय। यदि अभी तक आपके संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो नहीं हुई है तो यह समय आप लोगों के जीवन के लिए बहुत अधिक अनुकूल है। नीच भंग राजयोग का आपको पूरा लाभ प्राप्त होगा। संतान सुख की प्राप्ति इस समय हो सकती है। गुरु और शनि की युति से आपके जीवन में संतान से आपको अच्छा सुख भी प्राप्त इस समय हो सकता है। जो संतान की अभी तक जॉब नहीं लगी है तो उनके जॉब लगने के योग भी अच्छे बनेंगे और यदि वह विवाह के लायक भी हो गए हैं तो उनके विवाह के योग भी इस समय बनेंगे। लेकिन 6 अप्रैल के बाद संतान से आपको कोई परेशानी का सामना उठाना पड़ सकता है। 14 सितंबर तक आपके जीवन में तनातनी का माहौल रहेगा इस समय, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स्थ हाउस में आ जाएंगे, जो कि संतान पक्ष को कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं दोस्तों। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है। 14 सितंबर के बाद स्थिति अपने आप सामान्य होती आपके जीवन में नजर आएगी दोस्तों, जब देवगुरु बृहस्पति फिर से फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे। वैवाहिक जीवन में भी आपको थोड़ी सी सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। इस समय आप कोर्ट कचहरी के चक्कर भी लगा सकते हैं। तलाक जैसी स्थिति भी आपके जीवन में उत्पन्न हो सकती है। 6 अप्रैल के बाद और 14 सितंबर तक आपको बहुत अधिक सतर्कता आपके रिश्ते में बरतने की आवश्यकता है। लेकिन 21 नवंबर के बाद और दिसंबर के महीने में आपको संतान से जुड़ी कोई अच्छी खुशखबरी भी प्राप्त हो सकती है दोस्तों। अब हम आपकी लव लाइफ के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। जो जातक प्रेम में पड़े हैं उनके लिए यह वर्ष बहुत अधिक अच्छा रहने वाला है दोस्तों। साल भर आपको प्रेमी जीवन में उतार चढ़ाव की स्थितियां भी उत्पन्न होगी, लेकिन आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपके पार्टनर का पूर्ण सहयोग आपके जीवन में आपको प्राप्त होगा दोस्तों। जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल का महीना आपकी लव लाइफ के लिए बहुत अधिक अच्छा साबित सिद्ध हो रहा है। इस समय यदि आप घर वालों से बात करते हैं तो वह आपकी लव लाइफ के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। आप अपने रिश्ते को नाम भी इस समय दे सकते हैं, लेकिन अप्रैल से सितंबर के मध्य कोई भी ऐसा कार्य नहीं करे जिससे आपके रिश्ते में कोई खटास उत्पन्न हो सकती है। घर वाले हो सकता है इस समय नहीं माने, इसलिए यह समय आपके जीवन के लिए सतर्क रहने की आवश्यकता है, अन्यथा आपका रिश्ता भी इस समय टूट सकता है। लेकिन घबराने की ज़रूरत नहीं है। 14 सितंबर के बाद आपकी स्थिति अच्छी बनेगी। लव लाइफ के लिए 21 नवंबर तक बहुत अधिक अच्छे परिणाम आपके जीवन में आपको प्राप्त होंगे। आप अपने प्रियतम के साथ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करने में भी सक्षम होंगे दोस्तों। इस वर्ष आपको प्रेम जीवन में भाग्य का भरपूर साथ मिलेगा, जिससे आप अपने रिश्ते को और अधिक मजबूत बनाने में सफल होंगे दोस्तों। लेकिन जो समय मैंने बताया है उस समय आपको बहुत अधिक सतर्कता बरतने की आवश्यकता है, अन्यथा आपका रिश्ता भी टूट सकता है। अब हम स्वास्थ्य के बारे में जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। 2021 के अनुसार स्वास्थ्य की दृष्टि से देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए बहुत अधिक अच्छा साबित सिद्ध हो रहा है। साहस और पराक्रम में आपकी वृद्धि होगी, क्योंकि केतु देव आपके उच्च होकर थर्ड हाउस में स्थित हो रहे हैं और स्वास्थ्य से भी आपको अच्छा लाभ ही प्राप्त होगा। लेकिन छोटी-मोटी बीमारियों के योग भी इस समय बन रहे हैं, जिससे आपको बहुत अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता है। 6 अप्रैल के बाद आपको स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखने की आवश्यकता है। यदि आप डायबिटीज़ पेशेंट्स हैं तो आपको बहुत अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता है। डायबिटीज़ होने के योग भी इस समय बनेंगे। आपके तंत्र संबंधित परेशानी भी उत्पन्न हो सकती है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति आपके सिक्स्थ हाउस में आ जाएंगे, जो कि स्वास्थ्य को हानि पहुंचा सकते हैं। 14 सितंबर तक आपको बहुत अधिक सतर्क रहने की आवश्यकता है। इस समय यदि आप कोई लंबी यात्रा के योग की प्लानिंग कर रहे हैं तो बहुत ही सूझबूझ के करें, अन्यथा वाहन दुर्घटना के योग भी इस समय आपके बन सकते हैं। इसलिए स्वास्थ्य का बहुत अधिक ध्यान रखें 6 अप्रैल से 14 सितंबर के मध्य। लेकिन सितंबर के बाद आपको स्वास्थ्य से अच्छा लाभ प्राप्त होगा। 21 नवंबर तक आपको अच्छे रिजल्ट आपके जीवन में बनेंगे दोस्तों। यदि आप कोई बड़ी बीमारी से ग्रसित भी है तो अच्छे योग आपके इस समय बनेंगे। आप अपने आप को बहुत अधिक स्वस्थ महसूस करेंगे दोस्तों। लेकिन 21 नवंबर के बाद आपको पुनः सतर्कता बरतने की आवश्यकता है अपने स्वास्थ्य के प्रति।
अब हम ये जान लेते हैं कि आपको प्रॉपर्टी का सुख, वाहन का सुख कब प्राप्त होगा। हर किसी का सपना हो कि मेरा खुद का मकान हो, कब मैं गाड़ी ले सकूं। हर कोई जातक यह अपने जीवन में अवश्य ही सोचता है। आपका यह सपना 6 अप्रैल से पहले पहले पूर्ण अवश्य होगा। शुरुआत के दिनों में आपको अच्छा लाभ प्राप्त होगा, भाग्य का पूरा साथ मिलेगा। यदि आप कोई प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो यह समय आपके लिए बहुत अधिक अनुकूल है और आपके खुद का घर का मकान बनने के योग भी बनेंगे। इस समय यदि आप वाहन भी खरीदते हैं तो वह आपके जीवन के लिए अच्छा रहेगा। मार्च और अप्रैल का महीना बहुत अधिक शुभ है। 6 अप्रैल से पहले पहले आप कोई प्रॉपर्टी में अच्छा इन्वेस्ट करें जो कि आपके फ्यूचर के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा। लेकिन 6 अप्रैल के बाद और 14 सितंबर के मध्य कोई भी यदि आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं प्रॉपर्टी से रिलेटेड या कोई वाहन खरीद रहे हैं तो बहुत सोच विचार के खरीदे, पूर्ण उसकी जांच करके खरीदे, अन्यथा आपको नुकसान का सामना भी करना पड़ सकता है। हानि के शिकार भी आप इस समय हो सकते हैं। यह वाहन आपके लिए शुभ नहीं रहेगा यदि आप खरीदते हैं तो। लेकिन सितंबर से नवंबर का मध्य फिर से आपका अच्छा आने वाला साबित सिद्ध हो रहा है। इस समय आपके रुके हुए कार्य बनेंगे, आप अपना इन्वेस्टमेंट जारी कर सकते हैं इस समय और आपके खुद का मकान बनने के योग भी इस समय बनेंगे। वाहन सुख भी इस समय आपको प्राप्त होगा। सितंबर के बाद अक्टूबर और नवंबर का महीना बहुत अधिक शुभकारी आपके जीवन के लिए हो रहा है दोस्तों। लेकिन 21 नवंबर के बाद पुनः आपको सतर्कता बरतने की आवश्यकता है। जब भी हम कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अच्छे शुभ योगों में करते हैं तो वह हमारे फ्यूचर के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा, क्योंकि प्रॉपर्टी और वाहन एक ऐसा सुख है जो कि हर कोई जातक अपने जीवन में प्राप्त करना चाहता है। लेकिन गलत इन्वेस्टमेंट के कारण हमारी कई बड़ी पूंजी भी इस समय अधिक फंस जाती है। इसलिए जो समय आपको मैंने बताया है उस समय यदि आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वह आपके फ्यूचर के लिए बहुत अधिक अच्छा रहेगा दोस्तों। इस तरीके से देखा जाए तो कन्या राशि वाले जातकों के लिए यह वर्ष बहुत अधिक अच्छा रहने वाला है। जो समय मैंने आपको बताया है उस समय यदि आप सतर्कता बरतेंगे तो आपके जीवन में कोई भी परेशानी नहीं होगी। यदि आप कन्या राशि के जातक हैं लेकिन फिर भी आपके जीवन में कोई भी कार्य सिद्ध नहीं होता है, वह इसलिए नहीं होता है क्योंकि हो सकता है आपकी लग्न कुंडली स्ट्रांग नहीं हो। यह राशिफल गोचर के अनुसार तैयार किया गया है। इस गोचर का अप्लाई आपकी लग्न कुंडली पर होना बहुत अधिक जरूरी है। यदि आपकी लग्न कुंडली में ग्रह स्ट्रांग नहीं है तो कितना ही शुभ गोचर आ जाए, हमारे जीवन में बड़े-बड़े कार्य सिद्ध नहीं होता है दोस्तों। कई बार हम देखते हैं कि विवाह के योग तो बन रहे हैं लेकिन हमारा विवाह नहीं हो पाता है, ना ही हम खुद का मकान खरीद पाते हैं, ना ही कोई व्यापार में हमें अच्छे परिणाम प्राप्त होते हैं। वह इसलिए होता है क्योंकि हमारी लग्न कुंडली में ग्रह स्ट्रांग नहीं होते हैं, उनका प्लेसमेंट अच्छा नहीं होता है। फिर उस स्थिति में हमें क्या करना चाहिए? ज्योतिष उपायों का सहारा लेना चाहिए। ज्योतिष उपायों के सहारे के लिए यदि आप कन्या राशि के जातक हैं तो आपको पन्ना अवश्य धारण करना चाहिए, यह आपका शुभ रत्न है। और उसके अलावा आप नीलम और वाइट टोपास और या फिर ओपल भी धारण कर सकते हैं। लेकिन फिर से मैं आपको यही राय दूंगी, मैं बार-बार हर वीडियो में यही राय देती हूँ क्योंकि हर कोई जातक अलग-अलग वीडियो देखते हैं। तो आप यदि कन्या राशि के जातक हैं तो कभी भी आपको अपनी राशि के अनुसार रत्न नहीं धारण करने चाहिए, हमेशा कुंडली विश्लेषण करवाकर ही रत्न धारण करना चाहिए, क्योंकि रत्न बहुत अधिक सोच विचार कर दिया जाता है। आपके ग्रहों की स्थिति देखी जाती है, लग्न कुंडली में, चलित कुंडली में भी ग्रहों की स्थिति देखी जाती है, उसके अनुसार ही रत्न रिकमेंड किया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि कन्या राशि के जातक है लेकिन फिर भी वह कोई भी रत्न नहीं धारण कर सकते हैं। उस स्थिति में उन्हें चार मुखी रुद्राक्ष अवश्य धारण करना चाहिए। रुद्राक्ष एक ऐसी वस्तु है जिसके माध्यम से हम हमारे जीवन में 100% पॉजिटिव रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं। नेगेटिव ग्रहों का भी रुद्राक्ष धारण करके और स्थिति के अनुसार, यानी कि जो इच्छा हम रखते हैं उसके अनुसार भी यदि रुद्राक्ष धारण किया जाए और नेगेटिव दशा के अनुसार भी रुद्राक्ष धारण किया जाए तो 100% हमारे जीवन में अच्छा लाभ हमें प्राप्त होता है दोस्तों। उसके अलावा कन्या राशि के वैदिक मंत्र होते हैं, उनका भी जाप यदि आप नियमित रूप से करते हैं तो 100% आपके जीवन में आपको अच्छा परिणाम प्राप्त होगा दोस्तों। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगे तो इसे आप लाइक ज़रूर करें, दूसरों के साथ शेयर ज़रूर करें दोस्तों, और कमेंट्स के द्वारा मुझे ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.